नमस्कार किसान साथियों, आज के वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने वाले हैं agaiti kheera की उन्नत सफल खेती के बारे में। अगर आप agaiti kheera ki kheti करते हैं, सही समय पे करते हैं और सही तरीके से करते हैं तो आगे आने वाले समय के अंदर आप बेहतरीन पैदावार भी ले सकते हैं। साथ में आपको इसका बहुत ही ज़बरदस्त मंडी भाव भी देखने को यहाँ पर मिल सकता है। चलिए बात करते हैं। सबसे पहले किसान भाई देखिए, किसी फसल की खेती करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाता समय। अगर हम किसी फसल की खेती सही समय पे करते हैं तो हमें अच्छा मंडी भाव मिलता है और साथ में हमें अच्छा उत्पादन मिलता है। तो अगर मैं agaiti kheera की समय की बात करूँ तो सितंबर और अगस्त, यानी अगस्त लास्ट होने वाला है, सितंबर का महीना एकमात्र ऐसा महीना होता है, अगर इस समय आप खेती करते हैं तो आगे आने वाले समय के अंदर आपको बेहतरीन पैदावार तो मिलता ही मिलता है, साथ में जो इसका मंडी भाव मिलता है वो भी काफ़ी ज़बरदस्त यहाँ पर देखने को मिल जाता है। क्यों? क्योंकि देखिए, अगर हम सितंबर के माह में खेती करते हैं खीरा की, तो जैसे कि आप सभी जानते हैं आगे धीरे धीरे ठंड आने लगती है। जब धीरे धीरे ठंड आने लगती है तो होता क्या, कम लागत के द्वारा, कम सिंचाई के द्वारा और कम दवाइयों के द्वारा हम इसे बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रो कर सकते हैं। क्योंकि सर्दी के मौसम में कम टेम्परेचर में खीरा की खेती बढ़िया होती है, साथ में रोग भी इसके अंदर बहुत ही कम आते हैं। तो चलिए आज का वीडियो आप कंप्लीट देखिए। आज के वीडियो के माध्यम से मैं आपको पूरा ए टू जेड बताऊंगा, एक एक चीज़ के बारे में मैं बारीकी से बताऊंगा किस प्रकार जो है आप खीरा की उन्नत सफल खेती कर सकते हैं, वो भी सितंबर के माह में। तो सबसे पहले आप सितंबर के महीने में खीरे की खेती करना चाहते हैं तो देखिए एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, आपको ज़मीन का चयन करना है वो ऊंची चयन करना है जहां पर बारिश का पानी ना भर सके, यानी बरसात के पानी की प्रयुक्त जल निकासी वहाँ पर होनी चाहिए। क्योंकि अगर बारिश का पानी अगर खेती के अंदर आपके भरता है तो उससे हमारी फसल यहाँ पर ख़राब हो जाती है। अगले विषय पर बात करते हैं तो किसान भाई देखिए, kheera ki kheti के लिए आपको देसी खाद की आवश्यकता पड़ने वाली है। अगर आप खीरा की खेती कर रहे हैं तो आपको खेती के अंदर देसी खाद यहाँ पर ज़रूर डालना पड़ेगा। तो आपको क्या करना, फटाफट सड़ी गली देसी गोबरी खाद यहाँ पर डाल देनी है, जिससे कि हमारी खेती के अंदर प्रॉपर ताकत आ जाती है, सारे पोषक तत्व मिट्टी के अंदर आ जाते हैं और हम किसी फसल को उसके अंदर बुआई करते हैं तो हमारी फसल बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रो करती है। खेत की तैयारी के ऊपर अगर बात करें तो किसान भाई देखिए, आप खीरा की खेती किसी प्रकार की भूमि में कर सकते हैं, चाहे तो काली मिट्टी हो, चिकनी मिट्टी हो, दोमट मिट्टी हो, रेतीली मिट्टी हो, किसी प्रकार की भूमि में आप इसकी खेती कर सकते हैं। बशर्ते आपकी जो भूमि होनी चाहिए प्रॉपर उपजाऊ होनी चाहिए, सारे पोषक तत्व उसके अंदर अवेलेबल होने चाहिए। अगर खेत की तैयारी के ऊपर बात करूँ तो किसान भाई देखिए, आपको खेत की तैयारी करानी है बढ़िया तरीके से, अच्छे तरीके से। आपको पहले हैरो या कल्टीवेटर से ज़मीन को गहरी जुताई करा लेनी है। उसके बाद में रोटावेटर या और जो कृषि यंत्र आते हैं उनके द्वारा आपको मिट्टी को अच्छे तरीके से यहाँ पर भुरभुरी करा लेना है।
अब उन्नतशील किस्मों के ऊपर बात करें तो किसान भाई देखिए, मैं यहाँ पर आपको चार से पाँच ऐसी उन्नतशील किस्में जो आपको बताऊँगा, जिनको अगर आप अपनी खेती के अंदर लगाते हैं तो आपको पैदावार भी अच्छा मिलेगा। साथ में जो खीरे की क्वालिटी होगी वो भी काफ़ी बेस्ट होगी, ताकि आने आगे आने वाले समय के अंदर आपको बड़े रेट मिल सके और साथ में आपका उत्पादन जो है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर निकल सके। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सिजेंटा कंपनी की ग्लोसी खीरा के बारे में। काफ़ी बेस्ट वैरायटी है, काफ़ी टॉप वैरायटी है, इसको आप अपनी खेती के अंदर लगा सकते हैं। नंबर दो में मैंने यहाँ पर जो किसान में वैरायटी सेलेक्ट की है वो है सेमिनीस की मालनी, उसको भी आप लगा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया और बेहतरीन पैदावार उसके अंदर देखने को मिलती है। नंबर तीन पे मैं नाथ कंपनी का एन सी एच टू लिया है, वो भी काफ़ी बेहतरीन है, उसको आप लगा सकते हैं। क्लॉस कंपनी का दामनी खीरा है, उसको आप लगा सकते हैं, बहुत ही बढ़िया है। और नंबर पाँच पर जो मैंने यहाँ पर वैरायटी सेलेक्ट की है वो है आपकी चिया ताई कंपनी की 180 नंबर, काफ़ी सुपर और बेहतरीन खीरा है, उसको भी आप अपनी खेती के अंदर लगा सकते हैं। अब अगर बुआई की और बात करें तो किसान भाई देखिए, कुछ किसान भाई यहाँ पर थोड़ी सी गलती कर देते हैं। वो क्या करते हैं, खेत की तैयारी के बाद खीरों का ऐसी बीज की बुआई कर देते हैं। वहाँ पर करते हैं आप वो किलोरों का यूज़ नहीं करते। तो होता क्या है, अगर हम खेती के अंदर डीएपी के साथ या एनपीके के साथ में किलोरों का यूज़ नहीं करते हैं तो हमारी खेती के अंदर हमने देसी गोबर खाद डाला हुआ, वो गोबर खाद में कुछ ऐसे कीट या सराई लगती हैं जो हमारे खीरे के बीज को खा लेती हैं। क्योंकि आप सभी जानते हैं खीरे की जो मींग होती है बीज के अंदर वो काफ़ी स्वादिष्ट होती है खाने में। तो अगर वहाँ पर हम किलोरों का यूज़ नहीं करते हैं तो जो हानिकारक खेत के अंदर कीट होते हैं वो हमारे बीज को खा लेते हैं और फिर वो हमारा बीज में अंकुरण नहीं होता, जिससे हमें आगे चलकर भारी नुकसान यहाँ पर हो जाता है। तो हमें करना क्या, हमें रोपाई यानी बीज की बुआई करने से पहले यहाँ पर डीएपी के साथ में एक बीघे के अंदर मैं आपको बता रहा हूँ, एक बीघे के अंदर आप आठ से दस किलो प्रति हिसाब से आपको डीएपी यूज़ करना है और एक एकड़ के अंदर आप यहाँ पर एक लीटर का किलोरा का यूज़ आपको यूज़ करना है। पचपन परसेंट वाली जो किलोरा आती है, हमला पाँच सौ पाँच लेनी है, सबसे नंबर एक की किलोरा आती है, सबसे बढ़िया है। तो हमला पाँच सौ पाँच जो है वो आपको एक लीटर प्रति एकड़ के हिसाब से डीएपी के साथ मिलाकर आपको खेती के अंदर बखेर देना है। उसके बाद ही आपको बीज की यहाँ पर बुवाई करनी है। इससे होता क्या है कि किलोरों से क्या होता है, सारे हानिकारक कीट खेत के मर जाते हैं और हमारा बीज जो है उसका जर्मिनेशन अच्छा होता है, बढ़िया होता है, हमें किसी प्रकार का यहाँ पर नुकसान नहीं होता। अगले विषय के ऊपर किसान भाई बात करें, अब हमें यहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी भैया एक एकड़ के अंदर कितना बीज हमें यहाँ पर चाहिएगा। देखिए एक एकड़ के अंदर आप किसान भाई यहाँ पर चालीस से पचास पैकेट यहाँ पर लगा सकते हैं। मैं एक एकड़ के हिसाब से बता रहा हूँ, एक एकड़ के अंदर आप चालीस से पचास पैकेट यहाँ पर लगा सकते हैं। उसके बाद में अगले विषय के ऊपर बात करें तो देखिए आपको करना है ये खीरे की जो आपको खेती करनी है वो मचान विधि से करनी है। कुछ किसान भाई क्या करते हैं, मचान विधि से खेती नहीं करते, वो ज़मीन पर खीरों को ऐसे पड़ लेने देते हैं।
उससे होता क्या है, ना तो खीरे के अंदर उनका ज़्यादा माल आता है, ना ही माल में वो क्वालिटी होती है जो कि मचान विधि से होती है। क्योंकि मचान विधि के द्वारा जो हमारा खीरा होता है वो बिल्कुल सेफ रहता है, सुरक्षित रहता है, किसी प्रकार का रोग उसके अंदर नहीं आता। वहीं वहीं मैं अगर ज़मीन की बात करूँ तो जो खीरा ज़मीन में पड़ा रहता है उसके अंदर बहुत सारे रोग आ जाते हैं, खीरे में क्वालिटी नहीं रहती है, खीरे के अंदर फंगस सी आ जाती है। तो आपको करना मचान विधि से ही खेती करना है, जिससे कि आपकी जो खीरा होगा वो बढ़िया होगा, क्वालिटी बढ़ती बेहतरीन होगी और काफ़ी अच्छा उत्पादन भी आपको देखने को उससे मिल सकता है। तो इस तरीके से आपको खेती करनी है, आपको बेहतरीन उत्पादन मिलेगा, साथ में अच्छा मंडी भाव भी आपको देखने को मिलेगा। और सितंबर के माह में अगर आप खेती करते हैं तो सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि आगे आने वाले समय के अंदर मौसम ठंडा हो जाता है तो हमारी फसल जो होती है बेहतरीन पैदावार देती है और साथ में माल की क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया यहाँ पर रहती है। तो किसान भाई, वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर अगर नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी यहाँ पर कर दें ताकि इस तरीके की और वीडियो में।